Hello students, today we will study the five chapter of Beehive, The Snake and the Mirror and its writer is VaiKom Muhammad Basheer. Students, today I am going to tell you the summary of this chapter and देखते हैं इस चैप्टर में क्या है। इस वीडियो में मैं आपको इस चैप्टर की summary बताऊंगी कि स्टोरी स्टूडेंट्स एक स्नेक, दर्पण और एक डॉक्टर के बारे में है। इसमें बताया गया है कि क्या आपने कभी स्वयं को दर्पण में देखना पसंद किया है या कितने लोग स्वयं को दर्पण में देखना पसंद करते हैं। I think all persons, mostly person दर्पण देखना बहुत ही पसंद करते हैं, चाहे वो घर पर हों, घर के बाहर जाते हुए हों, घर में अंदर एंट्री करने के बाद हो या उनके पास रखा हो तो वो टाइम टाइम पर दर्पण देखते रहते हैं। तो ऐसी एक कहानी है। लेकिन क्या कभी किसी ने किसी डॉग को, कैट को या किसी बर्ड को दर्पण में देखते हुए देखा है? तो ये कहानी जो है एक हास्यजनक कहानी है स्टूडेंट्स। जो एक डॉक्टर, एक होम्योपैथिक डॉक्टर हैं, अपने दोस्तों के साथ बैठे हुए हैं और कहानी बताने जा रहे हैं और वे अपने दोस्तों से पूछते हैं क्या किसी ने किसी सांप को दर्पण देखते हुए देखा है? डॉक्टर कहता है कि मैंने देखा है। सब शांत हो जाते हैं और डॉक्टर जो है वो कहानी बताना स्टार्ट कर देता है। अब देखते हैं स्टूडेंट्स कि डॉक्टर कहानी क्या बता रहे हैं। डॉक्टर ने सभी से पूछा, क्या आपने कभी किसी सांप को अपने शरीर पर लपेटा मारकर बैठे हुए देखा है? एक भयंकर नाग। सब चुप हो जाते हैं। यह प्रश्न जो एक होम्योपैथिक डॉक्टर ने पूछा। उस समय सभी लोग सांपों का सांपों की चर्चा कर रहे थे जब यह विषय आया और डॉक्टर ने अपनी कहानी सुनानी शुरू कर दी। सब लोग ध्यानपूर्वक सुनते हैं। डॉक्टर बताता है कि ग्रीष्म ऋतु की गर्मी की रात थी, लगभग रात के दस बजे थे और मैं एक रेस्टोरेंट से भोजन करके आया और अपने कमरे में वापस लौटा। मैंने दरवाज़ा खोला, मैंने ऊपर से एक आवाज़ सुनी। आवाज़ जानी पहचानी थी। कोई भी कह सकता था कि उस कमरे में मैं और चूहे साथ साथ रहते थे। फिर मैंने माचिस की डिब्बी निकाली और मेज पर रखे हुए मिट्टी के तेल के लैंप को जलाया। मकान में बिजली नहीं थी, बिजली की व्यवस्था ही नहीं थी। यह छोटा सा किराए का कमरा था।
मैंने अभी डॉक्टरी करना ही शुरू किया था, इसलिए मेरी जो आय थी वो भी बहुत कम थी। मेरे पास एक सूटकेस था जिसमें केवल साठ रुपये रखे थे और उसी में कुछ कमीज और धोतियाँ, और साथ साथ मेरे पास एक काले रंग का कोट भी था जिसे उस समय मैंने पहन रखा था। मैंने अपना वो काला कोट, सफ़ेद कमीज़ और एक मैला सा बनियान उतारा और उसको टांग दिया। मैंने कमरे की दोनों खिड़कियों को खोला और यह कमरा जो था यह बाहरी कमरा था। इसकी एक दीवार खुले आंगन के सामने थी। इस पर खपरेल पड़ी हुई थी जिसकी तिकोनी दीवारों के ऊपर का भाग रखा हुआ था और वे दीवार के ऊपर लोहे की कड़ी पर टिकी हुई थी। अंदर कोई भी छत नहीं थी। कड़ी के ऊपर चूहों की लगातार आवाजाही रहती थी, चूहे आते जाते रहते थे। मैंने अपना बिस्तर लगाया और उसको दीवार के निकट खींच लिया। फिर डॉक्टर कहता है कि मैं लेट गया परंतु मैं सो नहीं सका। मैं उठ गया और थोड़ी हवा के लिए मैं कमरे के बाहर बरामदे में चला गया, परंतु ऐसा प्रतीत हो रहा था जैसे उस दिन पवन के देवता ने छुट्टी ले रखी हो। हवा नहीं चल रही थी। मैं कमरे में फिर वापस गया और कुर्सी पर बैठ गया। मैंने मेज के नीचे रखा बॉक्स खोला और एक पुस्तक निकाली, जिस पुस्तक का नाम था मेटीरिया मेडिका। इस पुस्तक में होम्योपैथिक दवाइयों का विवरण होता है। मैंने मेज पर पुस्तक खोली जहाँ पर वह लैंप और दर्पण रखा हुआ था। दर्पण के पास एक छोटा सा कंघा रखा हुआ था। जब दर्पण किसी के भी पास हो तो कोई भी व्यक्ति दर्पण में देखने के लिए इच्छुक हो सकता है, लालायित हो सकता है। तो ऐसा ही मेरे साथ भी हुआ। मैंने दर्पण में देखा। उन दिनों मुझे खूबसूरती का बड़ा शौक चढ़ा हुआ था। मैं खूबसूरती का बड़ा प्रशंसक था और मैं स्वयं को बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिखाना चाहता था। मैं अविवाहित था और एक डॉक्टर था। मैं चाहता था कि लोग मेरी तरफ आकर्षित हों। मैंने कंघा उठाया और बालों में घुमाया तथा अपनी मांग को ठीक किया, बिल्कुल सीधी और साफ दिखाई दे। इसलिए मैंने ऊपर से फिर वो आवाज़ सुनी। मैंने दर्पण में अपने चेहरे को और अधिक करीब से देखा। मैंने एक महत्वपूर्ण निर्णय लिया कि मैं प्रतिदिन हजामत बनाऊंगा और अधिक सुंदर लगने के लिए पतली मूंछ उगाऊंगा। आखिर मैं एक कुंवारा था और एक डॉक्टर भी। मैंने दर्पण में देखा और मुस्कुराया। वह मुस्कान आकर्षक थी। मैंने एक अन्य महत्वपूर्ण निर्णय भी लिया कि मैं सदैव इस आकर्षक मुस्कान को अपने चेहरे पर बनाए रखूँगा, जिससे मैं और अधिक सुंदर दिखाई दूँ। आखिरकार मैं एक कुंवारा था और साथ ही एक डॉक्टर भी। ऊपर से वह आवाज़ पुनः सुनाई दी। मैं उठ गया, एक बीड़ी सुलगाई और कमरे में चहलकदमी करने लगा। तब एक और सुंदर विचार मेरे मन में आया, मैं विवाह करूँगा। मैं एक ऐसी डॉक्टर युवती से विवाह करूँगा जिसके पास काफ़ी धन हो, वो और डॉक्टरी का काम उसका अच्छा चलता हो, उसे मोटा हो, लेकिन उस लेडी को मोटा होना चाहिए। इसका एक उपयुक्त कारण है मोटा होने का, क्योंकि यदि मैं कभी भविष्य में कोई मूर्खतापूर्ण गलती करूँ तो वो मेरे पीछे ना भाग सके और मुझे पकड़ भी ना सके। इन विचारों को मैंने अपने मन में लिए हुए मैं मेज के सामने अपनी कुर्सी पर फिर दोबारा से बैठ गया। अब ऊपर से कोई आवाज़ नहीं आ रही थी, लेकिन अचानक ही धीरे से धड़ाम के साथ कोई चीज़ गिर पड़ी, जैसे कि रबड़ की ट्यूब भूमि पर गिर गई हो। निश्चित रूप से इसमें कोई चिंता करने की बात नहीं थी, फिर भी मैंने सोचा कि मैं मुड़कर एक दृष्टि डाल लूँ। जो ही मैं घूमा, एक मोटा सा सांप कुर्सी के पीठ से ही रेंगता हुआ मेरे कंधे पर आ गया। सर्प का मेरे कंधे पर आना और मेरा मुड़ना दोनों लगभग एक ही साथ हुए। मैं उछला नहीं, मैं डरा, डर से कांप भी, कांपा भी नहीं, चिल्लाया भी नहीं। ऐसा करने के लिए समय ही नहीं था, क्योंकि अगर मैं ऐसा करता, क्योंकि सांप मेरे कंधे पे फिसला और कोहनी से ऊपर मेरी भुजा के ऊपर चारों ओर आकर के लिपट गया। उसका फन फैला हुआ था और सिर मेरे चेहरे से मुश्किल से तीन या चार इंच की दूरी पर था। यह कहना भी कठिन ठीक नहीं होगा कि मैं केवल सांप सांस रोक कर बैठा रहा। मैं पत्थर का बुत बन गया था, परंतु मेरा मस्तिष्क उस समय सक्रिय था। दरवाज़ा अंधेरे में खुलता था, कमरे में चारों ओर अंधेरा था। मैं लैंप के प्रकाश में जिंदा रहते हुए पत्थर के बुत के समान बैठा था। तब मुझे उस समय एक ब्रह्मांड के निर्माता का एहसास हुआ। वहाँ ईश्वर था। कल्पना करो कि मैंने कोई बात नहीं कही और भगवान को वो बात अगर पसंद नहीं आती तो मैंने अपने छोटे से हृदय के बाहरी शब्द, बाहरी ओर से ये शब्द हे ईश्वर लिखने के प्रयास की कल्पना की। मेरे हाथ में कुछ दर्द हुआ। ऐसा था जैसे कि कोई मोटी सी छड़, पिघली हुई आग से बनी छड़ धीरे धीरे परंतु शक्तिशाली ढंग से मेरे भुजा को दबा रही हो। भुजा से सारी शक्ति गायब होती जा रही थी, तो उस समय मैं क्या कर सकता था। मेरा जरा सी गति करने से वह सांप मेरे ऊपर आक्रमण कर सकता था, परंतु और मृत्यु जो थी वो चार इंच दूरी पर घात लगाए बैठी ही थी।
मानो सर्प ने अगर आक्रमण कर दिया होता या मेरे काट लिया होता तो मेरे पास क्या दवा थी? कमरे में कोई दवा नहीं थी। मैं केवल एक असहाय मूर्ख और बुद्धू डॉक्टर था। मैं अपना खतरा भूल गया और धीरे धीरे मुस्कुराने लगा। ऐसा प्रतीत हुआ मानो ईश्वर ने इस बात की सराहना की हो। सर्प ने अपना सिर घुमाया, उसने दर्पण में देखा और अपना प्रतिबिंब देखा। मैं ये दावा तो नहीं कर सकता कि वह पहला ही सांप था जिसने दर्पण में देखा, परंतु यह निश्चित था कि वह सांप दर्पण में ही देख रहा था। क्या वह अपनी सुंदरता पर नाच कर रहा था? क्या कोई महत्वपूर्ण निर्णय लेने का प्रयास कर रहा था कि वह मूछें उगाएगा या अपनी आँखों पे काजल लगाएगा या मस्कारा लगाएगा या फिर अपने माथे पर सिंदूर का टीका लगाएगा? मैं निश्चित रूप से कुछ नहीं जानता था कि उस सांप का लिंग भी क्या है, वह नर था या मादा। मुझे कभी पता भी नहीं चलेगा, क्योंकि सांप ने मेरी भुजा से अपने लपेट खोले और धीरे धीरे से मेरी गोद में सरक आया। वहाँ से वह मेज पर रेंग कर चढ़ गया और दर्पण की ओर सरक गया। वह शायद पास से अपने प्रतिबिंब को देखने का आनंद लेना चाहता था। अब मैं पत्थर का बुत नहीं रह गया था। मैं अचानक ही हाड़ मांस यानी एक शक्तिशाली व्यक्ति बन गया था। मैंने तब भी अपनी सांसों को रोक रखा था। मैं कुर्सी से उठा और चुपचाप दरवाजे से बाहर बरामदे में चला गया। वहाँ से मैंने आंगन में छलांग लगाई और पूरी शक्ति लगाकर जितनी भी मेरे अंदर ताकत थी मैं वहाँ से दौड़ गया। सभी लोग जो बैठे हुए थे वो कहते हैं, छी। हम सबने राहत की सांस ली, हम सबने बीड़ी सुलगाई। किसी ने पूछा, डॉक्टर क्या आपकी पत्नी पत्नी बहुत मोटी है? डॉक्टर ने कहा, नहीं, ईश्वर की इच्छा कुछ और ही थी। मेरी जो पत्नी है वो एक पतली सरकंडे की जैसी है और बहुत तेज़ दौड़ने में उसको प्रतिभा संपन्न है। किसी अन्य व्यक्ति ने पूछा, डॉक्टर जब आप दौड़े या सर्प ने आपका पीछा किया? जब आप दौड़े तो क्या सांप ने आपका पीछा किया? डॉक्टर ने उत्तर दिया, जब तक मैं अपने मित्र के मकान पर नहीं पहुंच पाया मैं दौड़ता ही रहा। मैंने फिर तुरंत अपने शरीर पर तेल की मालिश की और नहाया। मैंने दूसरे साफ कपड़े पहने और अगली सुबह लगभग साढ़े आठ बजे अपने मित्र और अन्य दो तीन व्यक्तियों को लेकर मैं अपने कमरे पर वापस लौटा। परंतु हमने देखा कि हमें कुछ भी नहीं उठाना था। किसी चोर ने मेरा अधिकांश सामान हटा लिया था। कमरा साफ पड़ा था, परंतु वास्तव में ऐसा नहीं था। चोर ने मेरी पूरी तरह से अपमान करने के लिए एक चीज़ छोड़ दी थी। मैंने पूछा, वह क्या चीज़ थी? डॉक्टर ने कहा, मेरा बनियान, गंदा बनियान। उस व्यक्ति को इतनी सफाई पसंद थी। वह बदमाश उसको भी ले जा सकता था और साबुन या पानी से उसको धो करके पहन सकता था। डॉक्टर, क्या आपने अगले दिन सांप देखा? डॉक्टर हंसा, तब से मैंने उसकी कब को कभी नहीं देखा। वह एक ऐसा सांप था जो अपने सौंदर्य पर खुद ही मंत्रमुग्ध हो गया था। Okay students, thanks.